ये भाड़े का कातिल मिलियन डॉलर टॉयज कंपनी के मालिक को मार देता है और बड़े आराम से घर जाकर सो जाता है। इसे लग रहा था सब कुछ ठीक है, मगर तभी डोरबेल बजती है और चेक करने पर इसे एक बॉक्स मिलता है जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे सिपाही गन्स और टैंक के साथ मौजूद थे, जबकि बेचने वाले का एड्रेस मोरिस टॉयज कंपनी लिखा हुआ था। वो इसे किचन टेबल पर रखकर अपना काम करने लगता है। अचानक से घर की तमाम लाइट्स बंद हो जाती है और अंधेरे में इसके पाँव पर कोई नोकदार चीज छुपती है। वो देखने के लिए नीचे झुकता है तो अचानक इस पर टॉयज आर्मी फायरिंग करने लगती है, जो वो अपने मालिक का बदला लेने के लिए आए थे। क्या ये टॉयज कंपनी अपने मालिक मोरिस के कत्ल का बदला ले पाएगी या नहीं, जानने के लिए चलते हैं फिल्म की डिटेल explanation की तरफ। फिल्म की शुरुआत में रैंक शोन नामी एक killer million dollar toys company के मालिक के घर के सामने अपनी गाड़ी पार्क करता है, जो इसका नेक्स्ट टारगेट था। वो अपनी गाड़ी से निकलता और मास्क पहनकर घर के अंदर दाखिल हो जाता है। मोबाइल पर बम फटने का साउंड लगाकर सिक्योरिटी रूम के बाहर फेंकता है, जिसे देखकर सिक्योरिटी गार्ड पैनिक हो जाता है और दरवाज़ा खोलकर इसे बाहर फेंकने के लिए जाता है। इसी दौरान रैंक शोन इसे गोली मारकर मार देता है। वो सिक्योरिटी रूम में तमाम कैमरों को बंद करने के बाद मोरिस के कमरे में जाता है और इसे तीन गोलियां मारता है, दो सीने पर और एक दिमाग पर। अच्छी तरह चेक करने पर कि वो मर चुका है। वहां से इस मर्डर की याद के लिए एक छोटी सी फेरी उठा लेता है और बड़े मज़े से प्लेन में बैठकर अपनी कंट्री वापस आ जाता है, जहां पर वो रास्ते में अपने क्लाइंट को मिशन सक्सेसफुल का मैसेज भेजता है। वापस फ्लैट पर पहुंचकर वो इस फेरी को एक ग्लास इंटीरियर पर रख देता है, जहां पर और भी बहुत सारी यूनिक आइटम्स पड़ी हुई थी, जो कि इसने ये सब मर्डर करने वाली जगह से उठाई थी। बहुत ज्यादा थकी होने की वजह से वो सोफे पर ही सो जाता है। आधी रात को अचानक डोरबेल बजने से इसकी आंख खुलती है, जो कोई शख्स दरवाजे पर एक बॉक्स लिए खड़ा था। दरवाजा न खोलने पर वो बॉक्स को वहीं पर रखकर चला जाता है। रैंक शोन नेक्स्ट डे दरवाजा खोलता है और बॉक्स को किचन में लाकर खोलने लगता है। इस बॉक्स पर भेजने वाले का कोई नाम पता नहीं लिखा था, बस एक सिग्नेचर थे जो कि मोरिस की मदर के सिग्नेचर जैसे थे, जो इसने मोरिस के रूम में एक पिक्चर के नीचे देखे थे। पहले तो रैंक शोन इसे बाहर फेंकने का सोचता है, मगर क्यूरियोसिटी इस बॉक्स के अंदर क्या है वो रुक जाता है और इसे खोलता है, जो इस बॉक्स के अंदर आर्मी की एक पूरी बटालियन थी, टैंक्स और गन्स के साथ, जो मोरिस की कंपनी की तरफ से इसे भेजा गया था। जबकि इसकी एक साइड पर लिखा हुआ था कि इसमें बोनस सरप्राइज भी हिडन है। वो एक सिपाही को बाहर निकालता और इसकी अच्छी तरह से जांच करता है, जो इसे कुछ भी अजीब नहीं लगता। कुछ देर बाद ये बॉक्स अचानक से खुद बहुत जमीन पर गिर जाता है। रैंक शोन के चेक करने पर इसमें से तमाम सिपाही गायब थे, जबकि घर की तमाम लाइट्स अचानक से फ्लक्चुएट करने लगती हैं और बंद हो जाती है। अचानक इसे अपने पाँव पर कोई नोकदार चीज चुभती है, जो एक छोटे चाकू की तरह की गन थी। वो जान चुका था कि इन सब के पीछे वो बॉक्स वाले सिपाही हैं। वो इन्हें देखने के लिए नीचे झुकता है कि इसी दौरान सिपाही अपनी गन से इस पर फायरिंग करने लगते हैं और एक गोला इसके घुटने पर आकर लगता है। वो वहां से बचता हुआ वॉशरूम में जाकर डोर लॉक कर लेता है। इन सिपाहियों के अटैक से रैंक शोन मरता तो नहीं मगर शदीद जख्मी हो चुका था। इसे समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या चल रहा है। कुछ देर बाद वो मिरर से बाहर सोल्जर्स को देखता है जो वो लिविंग रूम की तमाम लाइट्स तोड़ रहे थे ताकि अंधेरे में वो आसानी से इस पर हमला कर सके। इसी दौरान इसके मिरर को एक रॉकेट आकर लगता है। इस सब से रैंक शोन गुस्से में आ जाता है और बेडरूम से गन निकालकर इन पर फायरिंग करने लगता है। वो कबर्ड से मशीन गन भी निकालता और सोफे पर फायरिंग करते हुए इसे उल्टा देता है, जो इसके नीचे देखकर हैरान रह जाता है। छोटे छोटे सिपाही एक दूसरे को उठा रहे थे, जबकि कुछ सिपाही दोबारा से इस पर हमला करने की तैयारी कर रहे थे। रैंक शोन इन्हें अपने पाँव से कुचलने लगता है। नेक्स्ट तीन हेलीकॉप्टर अचानक टेबल के नीचे से अपीयर होते हैं और इस पर अंधाधुंध गोला बारूद फायर करने लगते हैं। रैंक शोन इनसे बचने के लिए बेडरूम में जाकर अंदर से लॉक कर लेता है। वो अपने आप को मिरर में देखकर डर जाता है, जो इन Mini सोल्जर ने इसकी हालत बहुत बुरी कर दी थी। इसी दौरान एक हेलीकॉप्टर बेडरूम का दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल हो जाता है। रैंक शोन इसे तौलिए से पकड़कर पाँव से कुचल देता है, मगर इसके बावजूद भी सिपाही हरकत कर रहे थे, जिन्हें वो फ्लैश में करंट देकर मार देता है। इसे दरवाजे के नीचे से एक नोट मिलता है कि वो सरेंडर कर दे। ये सब होता देखकर रैंक शोन को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था और वो इन्हें वापस लिख कर भेजता है, बाद में जाओ। रैंक शोन दरवाजे के टूटे हिस्से से बाहर देखता है, जो सिपाही दोबारा से टैंक के साथ हमला करने की तैयारी कर रहे थे। वो टैंक से गोला बारूद फायर करके दरवाजे को मुकम्मल तौर पर तबाह कर देते हैं। रैंक शोन जान बचाने के लिए खिड़की से बाहर भागता है, मगर वहां पर भी एक हेलीकॉप्टर इस पर फायरिंग करने के लिए पहुंच जाता है। वो इस पर एक गोली फायर करता है, जिसके लगते ही हेलीकॉप्टर तबाह हो जाता है और वो दूसरी खिड़की से दोबारा से फ्लैट के अंदर वापस आ जाता है, जहां पर सिपाही टैंक से दोबारा हमला करने की तैयारी कर रहे थे। रैंक शोन फायर स्प्रे से इन सबको जिंदा जला देता है और गुस्से में चाकू से इनके टुकड़े टुकड़े कर देता है। वो इन्हें गिनने के बाद बॉक्स में वापस रखकर ओवन में जला देता है और अपने आप को रिलैक्स करने के लिए पूल में स्विमिंग करने लगता है, मगर वो भूल गया था कि सरप्राइज गिफ्ट अभी बाकी है। इसी दौरान इसे अपनी कलाई पर दर्द महसूस होता है, जो कोई इसकी कलाई काट गया था। वो जल्दी से पूल से बाहर आता और अपनी कलाई पर पट्टी बांधने के बाद फ्लैट से भागने के लिए लिफ्ट में बैठ जाता है, मगर अचानक से लिफ्ट का पैनल टूट जाता है और वो वहीं पर रुक जाती है। लाइट्स भी बंद हो चुकी थी। रैंक शोन अपनी पॉकेट से लाइट निकालता और इधर उधर देखने लगता है, जो इसे वहां एक कमांडो नजर आता है। वो इस पर हमला करने लगता है। रैंक शोन जान बचाने के लिए दूसरी लिफ्ट पर कूद जाता है, मगर कमांडो इसके शूज के साथ चिपककर इसके पीछे आ जाता है और अपने चाकू से इसका दिल पर वार करने लगता है। आखिर रैंक शोन इसे पकड़ लेता है और इसका सर लिफ्ट के दरवाजे के बीच देकर मार देता है और अपनी कामयाबी पर हंसने लगता है। इसी दौरान इसे एक रेड कलर की लाइट ब्लिंकिंग करती हुई दिखाई देती है, जो इसके साथ एक बम अटैच था। वो ब्लास्ट होता है, जिसके धमाके से रैंक शोन मारा जाता है। आखिर ये टॉयज अपने मालिक के कत्ल का बदला ले लेते हैं और यहीं पर इस फिल्म का एंड हो जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।